Hello students, welcome to my channel. Today we are going to deal about next upadhatu, that is Raj or Artava. So this is upadhatu of Rasadhatu. So let's deal with Raja. तो इसका श्लोक है कि मासी मासी रजः स्त्रीणां रसजं स्रवति त्रयं वत्सराद्वादशार्दूर्ध्वं याति पंचशतः क्षयम। तो इसका मतलब है कि the bleeding per vagina for the three days every month is called as raja. जो मेंस्ट्रुअल साइकिल के पहले तीन से पाँच दिन रहते हैं उस ब्लीडिंग को रजा कहते हैं और इस टाइम पीरियड को रजा काल और मेंसेस भी कहते हैं। ऑन और जो ये पीरियड है फीमेल्स में एज बारह को शुरू होता है, that is menarche, और फिफ्टी इयर्स पे स्टॉप हो जाता है, that is menopause. Next is ऋतुकाल। ऋतुस्तु द्वादश रात्रं भवति दृष्टार्तवम। तो इसका मतलब है कि जो पहला बारह नाइट्स मतलब रात्रि नाइट जो मेंस्ट्रुअल फ्लो बंद हो जाता है, जो बाद में जो फर्टाइल पीरियड को ऋतुकाल कहते हैं। नेक्स्ट is आर्तव वृद्धि, मतलब जब बॉडी में आर्तव ज़्यादा हो जाता है तो इसका श्लोक है आर्तवम अंगमर्दम अति प्रवृत्तिम दौर्गंध च दौर्गंध्य च। तो इसका मतलब है कि जो मिनोरेज बॉडी एक foul smelling of menstrual flow दी, ये जब आर्तव ज़्यादा हो जाए तो ये सिम्टम्स दिखाई देते हैं। नेक्स्ट is आर्तव क्षय। इसका मतलब है कि जब बॉडी में फीमेल्स की बॉडी में आर्तव कम हो जाने का, आर्तव क्षय यथोचित काल दर्शन मल्पता वा योनि वेदना च। तो इसका मतलब है कि जब आर्तव क्षय होने पर इरेगुलर मेंसेस होता है, ऑलिगोमेनोरिया रहता है, डिसमेनोरिया, ये तीनों आर्तव क्षय के सिम्टम्स है। नेक्स्ट is शुद्ध आर्तव। शशसृक प्रतिमं यत्तु यद्वा लाक्षारसोपमं तदार्तवं प्रशंसन्ति यद्वासो न विरंजयेत्। तो शशा शशासृक मतलब the red colour of the rabbit, जो लाक्षा की तरह, लाक्षा मतलब जो रेड कलर रहता है उसकी तरह है। और जो ब्लड रहता है वो क्लॉथ पे स्टेन नहीं होना चाहिए, जब वॉश करते हो वो भी उसके साथ वॉश होना चाहिए, स्टेन ना, स्टेन नहीं रहना चाहिए। और दूषित आर्तव मतलब आर्तवमपि त्रिभिर्दोषैः शोणितश्चतुर्थैः पृथक द्वन्द्वैः समस्तैश्चोपसृष्टबीजं भवति तदापि दोषवर्णवेदनादिभिः विज्ञेयम्। तो इस यहाँ आर्तव जब दूषित हो जाता है तो उसके लक्षण कैसे होते हैं वो बताया गया है। जैसे कि जब आर्तव दूषित हो जाते हैं जो वो त्रिदोष द्वारा और रक्त, तब जो आर्तव प्रोड्यूस होता है वो फर्टिलाइज नहीं हो सकता, वो फेल हो जाता है फर्टिलाइजेशन के लिए। और जब आर्तव दूषित हो जाते हैं तो उसके कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कि जब वाता वाता दूषित हो जाता है तब वो पेनफुल और जो कलर रहता है वो डार्क रेड रहता है। और जब आर्तव रिलीज होता है तब burning sensation, polydipsia that is thirst, ये पित्त दूषित द्वारा जब आर्तव पित्त से दूषित होता है। और जब कफ से दूषित होता है तब जो ब्लड रहता है ब्लड के अंदर क्लॉट देखे देख देखे जा सकते हैं। और जब ब्लड रक्त द्वारा दूषित होता है तो आर्तव जब रक्त द्वारा दूषित होता है तो उसका स्मेल फॉलिंग फॉल स्मेल रहता है और फ्रोथी रहता है। और इसका स्मेल जैसे यूरिन और फीसेस की तरह भी रह सकता है। सो नेक्स्ट उपधातु स्तन्य। तो ये रस का उपधातु है जो स्तन्य है। और इसका डेफिनेशन है कि स्तने चयते अपि स्तन्यः। नेक्स्ट is उत्पत्ति। रसा स्तन्य संभव, मतलब जो रस से रस का बाई प्रोडक्ट है उसी को स्तन्य कहते हैं। और रस प्रसादो मधुरः पक्वाहार निमित्तजा कृत्स्नदेहात् स्तनौ प्राप्तः स्तन्यमुत्यभिधीयते। जो रस का प्रसाद भाव मतलब जो रस धातु है ना उसका बाई प्रोडक्ट है, और वो मधुरा मतलब जो स्वीट रहता है, पक्वाहार निमित्त जो मतलब जो आहार मतलब जो पक्वा रहता है उसके जैसा है। और कृत्स्न ध्यान मतलब जो बॉडी बॉडी डेवलपमेंट के लिए हेल्प होता है उसको स्तन्य कहते हैं। नेक्स्ट is स्तन्य के गुण।
प्रकृत वर्ण गंध रस स्पर्श मुदपात्रे दुह्यमानमुदकम वेति प्रकृतिभूतात्वे तत् पुष्टिकरमारोग्यकरश्चेति स्तन्य संपतः। तो इसका मतलब है कि जो प्रकृत वर्ण गंध रसस्पर्श मृदु पात्रे मतलब जो स्वी स्वीट इन टेस्ट रहता है और दुह्यमान मुदकम एति प्रकृति भूतो तत्पुष्टिकरम आरोग्य चेति स्तन्य संपदा, मतलब जो बॉडी को पोषण, जो फीटस होता है आफ्टर प्रेगनेंसी जो ब्रेस्ट फीडिंग होता है उसके द्वारा जो बेबी को नरिशमेंट, डेवलपमेंट के लिए नरिशमेंट मिलता है। Next is about karma, that is function of स्तन्य। स्वादुपाकरसम स्निग्धमोजस्यम धातुवर्धनम वातपित्तहरम वृष्यम श्लेष्मलम गुरुशीतलम। तो स्वादुपाक रस मतलब जो तीन विपाकों में से एक विपाक है स्वादुपाक रस मतलब मधुरो विपाक। स्निग्धम ओजस्वम मतलब स्निग्ध मतलब जो अंचस रहता है, ओजस्वम मतलब जो इम्यूनिटी पावर है ना उसको बढ़ाता है, धातुवर्धनम मतलब जो धातु को धातु को पोषण करता है मतलब नरिशमेंट होता है, वातपित्तहरम मतलब जो वातपित्त जो इंक्रीज इंक्रीज हुए होंगे तो उनको बैलेंस करता है, ऋष्यम मतलब स्ट्रेंथ बढ़ाता है, श्लेष्मलम मतलब जो कफ को जरा बढ़ाने का काम करता है, और गुरु शीतलम मतलब गुरु मतलब जो हैवी फॉर डाइजेशन है, और शीत मतलब जो कोल्ड इन पोटेंसी है। स्तन्य वृद्धि तो स्तन्यम स्तनयोरापिनत्वं मुहुर्मुहुः प्रवृत्तिम तोदम च। जब स्तन्य मतलब ब्रेस्ट मिल्क जो ज़्यादा प्रोड्यूस होने पर वो ज़्यादा वो स्तन्य द्वारा बाहर आता है, वो भी मुहुर्मुहुः और प्रवृत्तिम और पेनफुल भी रहता है। जब स्तन्य क्षय, स्तन्य क्षय मतलब जो ब्रेस्ट मिल्क है ना वो कम हो जाने का, तो इसका स्तन्य क्षय स्तनयोर्मूलनता स्तनयोर्म्लानता स्तन्य संभवो अल्पता वा मतलब जो प्रोडक्शन ऑफ ब्रेस्ट मिल्क है ना वो कम हो जाता है। If you like my video subscribe and share. Thank you.